भारतिये फ्रेंस के लिए आई बुरी ख़बर रोहित सर्मा ने अच्छानट शोरी तीनों फार्मेट की कप्टानी वर्ल्टेस्ट चंपियंशिप द्वाज़ा टेस्ट के फानल मुकाबले में अस्टेलिया की टीम ने भारत को दो संदौ रोन से हरा दिया था जिसके बाद स के टीम मैनेजमेंट पर लोग जम कर सवाल उठा रहे हैं वहीं कुछ लोग तो भारतिये टीम के मवजूदा कप्टान रोहित सर्मा पर भी सवाल उठाते हुए उनसे कप्टानी वापस लेने की मांग कर रहे हैं हाला कि हाल में बीसी सी आई के एक आला अधिकारी ने कहा थ लेकिन एक रिपोर्ट की माने तो रोहित सर्मा ने तीनों फर्मेट की कप्टानी छोड़ दी है दोस्तों बताएंगे पुरी ख़बर इस वीडियो में पीशे पहले वीडियो को दिल से लाइक कर दें दोस्तों और चैनल पर दिन नए हैं हमारे यूटूब चनल नरेंदर क ढ़िए तो से स्क्राइब करें दोस्तों डॉस्तों वीडियो काषे दोस्तों ने छोड़ी तीनों फर्मेट की कप्टानी बारतिया तीम के खिप्रमेट समय कापी ज्यादा सुर्खी में चाहिए हुए नजर आ रहे हैं बैरसर एसपोर्ट्स कीड़ा की एक रिपोर्ट की बारत की मिली हार के वज़ा से काफी ज्यादा दुखी हैं। यही वज़ा है कि वो एसिया कप और विशुकप जैसे बड़े टूनामेंटों में किसी भी हाल में हारना नहीं चाहते हैं और इसी वज़ाय से उन्होंने ब्रेक लेकर एसिया कप द्वाजाश तेष और वंडे विशुकप द्वाजाश के लिए भारत की कप्टानी की जीमरारी रोहत सर्माहिस निभाएंगे इतना ही नहीं पांच अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं वंडे विडियो को दिल से रिलाइक कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चलने नरंदर के क्रिकेट से नहीं जूर हैं तो जूर जाए वीडियो को अंतक देखने और अपना बहुत समय देने के लिए दोस्तों आपको दिल से धान्यवाद